आज हम देखेंगे मोबाइल में होने वाली ऑटोमेटिक चार्जिंग के बारे में, क्योंकि कई बार ऐसी दिक्कत आती है और हम चार्जर नहीं लगा होता है मोबाइल में, फिर भी हमारी बैटरी चार्ज होती है। आज इसी से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए हमारे पास एक मोबाइल है, जिसमें कि मोबाइल की बैटरी में अपने आप चार्ज हो रही है और मोबाइल में चार्जर को नहीं लगाया गया। ये देखिए, चार्जर नहीं लगा हुआ है और मोबाइल की बैटरी का परसेंटेज अपने आप बढ़ रहा है। ये देखिए 56 यानी छप्पन परसेंट है, सत्तावन हो गया, ठीक है। इसी तरीके से ये इसके जो परसेंटेज है वो बढ़ता जाता है। ये देखिए, अभी फिर से यहाँ पर सत्तावन परसेंट है, अभी फिर से ये परसेंटेज इसका बढ़ जाएगा, ठीक है। ये देखिए अट्ठावन परसेंट हो गया है। आज हम इसी प्रॉब्लम को देखेंगे कि ये प्रॉब्लम आज कहाँ से आ रही है। ये हमारे पास मोबाइल है, ये सिक्स ए का मोबाइल है, इसमें ये प्रॉब्लम है और इस फॉल्ट को हम सही करेंगे। स्टार्ट करते हैं उस प्रॉब्लम को चेक करने की। तो यहाँ पर हमने Redmi 6A का लेआउट खोल लिया है और Schematic diagram खोल लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं कि जो हमारा बैटरी चार्ज होता है तो चार्ज होते समय उसका करंट सेंस किया जाता है, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे इसकी बैटरी कनेक्टर से, जिसका नंबर है जे ट्रिपल जीरो टू। उसको हम सर्किट डायग्राम में यहाँ पे सर्च करते हैं तो ये देखिए यहाँ पर सर्किट डायग्राम हमने खोल रखा है। यहाँ पर बैटरी कनेक्टर है जिसका नंबर जे ट्रिपल जीरो टू है। तो यहाँ पर सेंस करने के लिए यहाँ पर जो पिन दी है, यहाँ पर बैटरी को सेंस करने के लिए यहाँ पर तो वी बैट यानी चार्जिंग के लिए दिया हुआ है। और यहाँ पर आ जाते हैं नीचे की तरफ, तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं तो हमारा एक पॉइंट दे रखा है जो कि ग्राउंड पॉइंट है। जब हम मल्टीमीटर से चेक करते हैं तो वो ग्राउंड से बजर करता है, ठीक है। ग्राउंड से बजर करने पर यहाँ पर देखिए टीपी भी दे रखा है, टेस्ट पॉइंट दे रखा है, और साथ ही में यहाँ पर आते हैं तो हमारा एक रजिस्टर दे रखा है, ठीक है, जिस पे लिखा है आर बारह जो कि जीरो पॉइंट जीरो वन रजिस्टर है, ठीक है। यहाँ पे कैल्विन कनेक्शन के थ्रू जुड़ा हुआ है, जो सी एस एन और सी एस पी है। ये सी एस एन और सी एस पी हमारा किस सेक्शन से जुड़ा होता है, किस आईसी से जुड़ा होता है, ये देखेंगे। क्योंकि इस वाले सेट में ज़्यादातर ये दिक्कत आ जाती है कि कई बार लोग इसकी मेटल की सील्ड को हटाते हैं, ठीक है। मेटल की सील्ड को हटाते वक्त यहाँ पर लाइन को ओपन कर देते हैं और उस चीज़ को ध्यान नहीं देते हैं, क्योंकि वो बैटरी कनेक्टर को यहाँ पर देखिए इन्होंने मेटल की सील्ड को हटा रखा है, ठीक है। जब हम लोग जाली को कटर से हटाते हैं काट के, तो यहाँ पर इन्होंने ट्रैक को निकाल दिया है, ठीक। यदि हम यहाँ पर बैटरी कनेक्टर पर इस पॉइंट को चेक करेंगे तो बैटरी कनेक्टर पे चेक करने पर हमें जो ग्राउंड वाला पॉइंट होगा वो ग्राउंड से तो बजर करेगा ही। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, एक टेस्ट पॉइंट दे रखा है और इस टेस्ट पॉइंट के थ्रू यहाँ पर एक रजिस्टर लगा हुआ है और इस रजिस्टर का एक सिरा ग्राउंड पे लगा हुआ है। लेकिन साथ ही में यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ से दो पतले से पॉइंट निकलते हुए दिख रहे हैं ट्रैक, ठीक है, ये ट्रैक्स। तो ये ट्रैक्स जो है इसकी सेकंड लेयर में चले गए हैं। तो जब जाली हटाई यहाँ पे इन्होंने मूव किया इसकी सील्ड को, तो यहाँ पे इंटरनल ट्रैक को डैमेज कर दिया है, ठीक। तो ये वही ट्रैक है जो मैं आपको सर्किट डायग्राम में दिखा रहा हूँ।
यहाँ पर जो सी एस एन और सी एस पी है। अगर आप मीटर से यहाँ पर चेक करोगे तो आपको ग्राउंड से बजर मिलेगा क्योंकि ये कनेक्टेड है। और इस वजह से लोगों का यहाँ पर ध्यान भी नहीं जाता है, क्योंकि एम टी के सेट में ज़्यादातर क्या होता है, ये जो केल्विन कनेक्शन बनाया जाता है रजिस्टर के थ्रू, जो सी एल आर रजिस्टर है, करंट सेंसिंग रजिस्टर जिसको बोलते हैं, जो कि यहाँ पे बहुत ही कम वैल्यू का होता है। ये देखिए इस तरीके से, ठीक। तो ये हमारे फ्यूल गेज सेक्शन से जुड़ा होता है। ये देख लेते हैं इसको, ये देखिए गेज करके लिखा हुआ है, ये हमारे फ्यूल गेज सेक्शन से जुड़ा हुआ है, दोनों ही पॉइंट जुड़े हुए हैं। अगर हम यहाँ पर भी चेक करेंगे मल्टीमीटर से आईसी को हटा कर भी, तो हमें इस पॉइंट पर क्या मिलेगा, ग्राउंड ही मिलेगा, ठीक है, यानी ग्राउंड मिलना चाहिए। तो ये सेक्शन जो है हमारा गेज सेक्शन किस आईसी में है, ये गेज सेक्शन हम देख लेते हैं। ये गेज सेक्शन है हमारा पावर आईसी में। कौन सी पावर आईसी है, एम टी तिरसठ सत्तावन, ठीक है, सिक्स थ्री फाइव सेवन। तो एम टी के में हमारा फ्यूल गेज सेक्शन हमारी पावर आईसी के अंदर है, और वो क्या है, वहाँ पर हमने आपको एक सील्ड दिखाई कि यहाँ से जो है लाइन ओपन हो चुकी है। इसमें सी एस पी और सी एस एन में एक लाइन हमारी ओपन है, जिसकी वजह से वो बैटरी को जब हम लगा देते हैं सेट में तो वो ऑटोमेटिक चार्ज होने लगती है, उसका बैटरी परसेंटेज अपने आप बढ़ रहा है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर जो लाइन ओपन है उसको जंपर के थ्रू रिपेयर करेंगे, फिर देखेंगे, ठीक है। पहले तो यहाँ पर देख लेते हैं कि ये जो दो लाइन्स हमें देख रही हैं, इसमें से एक लाइन हमारी क्या दिखाएगी, ग्राउंड से दिखाएगी, क्योंकि वो बिल्कुल प्रॉपर ओके है, कनेक्टेड है ना, ठीक है। और एक लाइन यहाँ पर आप हल्की सी देख रहे होगे, ठीक है, यहाँ पर ये नॉट कनेक्टेड है, तो यहाँ पर इसका मतलब है ये पावर आईसी से तो जुड़ी हुई है, तो यहाँ पर हमारा क्या आएगा, जी आर आएगा, ठीक है। इसको चेक कर लेते हैं, ये देखिए यहाँ पर सबसे पहले चेक कर लेते हैं, ये पॉइंट ग्राउंड से कनेक्टेड है, तो यहाँ पर आपका क्या आ रहा है, जीरो जीरो वैल्यू आ रही है, ठीक है। दूसरा पॉइंट हम देख लेते हैं, उसमें एक तरफ जो हमारा इस रजिस्टर की तरफ कनेक्ट होगा उस पर तो जीरो जीरो आ रहा है, लेकिन जो पावर आईसी की तरफ से कनेक्टेड होगा उस पर देखिए क्या आ रहा है, 500 वैल्यू आ रही है। कितनी आ रही है, 534 रीडिंग आ रही है। यानी ये तो हमारा कैसे कनेक्टेड होना चाहिए, ये भी हमारा ग्राउंड के साथ में कनेक्टेड होना चाहिए, तभी हमारा गेज सेक्शन काम करेगा, यानी जो बैटरी का करंट सेंस होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम जंपर करके देखेंगे और इस प्रॉब्लम को सही करेंगे। इस चीज़ का ध्यान अगर रखेंगे, क्योंकि कई लोगों का ध्यान इस चीज़ पे नहीं जाता, क्योंकि यहाँ पर जब वो चेक कर लेते हैं ये ग्राउंड से दिखा रहा होता है, यहाँ पर भी ग्राउंड से दिखा रहा होता है, तो वो इस चीज़ को जज नहीं करते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना है, तो हम जंपर लगाते हैं और इस प्रॉब्लम को सही करते हैं।
यहाँ पर जंपर कर दिया गया है, यानी अब हम यहाँ पर चेक करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, सिर्फ जीरो यानी ग्राउंड रीडिंग मिलेगी हमको यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे भी जंपर को सक्सेसफुली लगा दिया गया है। अब यहाँ पर एक बार चेक करके भी देख लेते हैं कि हमको क्या मिल रहा है। मीटर से चेक करते हैं, लाइन हमारी प्रॉपर कनेक्ट हो गई है। अब ये देखिए, अब यहाँ पर भी जीरो मिल रहा है, ठीक है। अब हम अगर सेट को चेक करेंगे तो हमारे सेट में जो ऑटोमेटिक चार्जिंग का फंक्शन है, अब ऑटोमेटिक चार्ज नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारा यहाँ पर जो है इसको क्या मिलने लगा, यहाँ पर भी जीरो रीडिंग आने लगा और यहाँ पर भी जीरो रीडिंग सेंस कर लेगा, ठीक है। तो चलिए अब इस सेट को चेक करते हैं, ठीक है, कि अब इसमें बैटरी चार्ज तो नहीं हो रही है। दूसरा ये भी चेक करेंगे कि चार्जर लगाने पर बैटरी चार्ज हो रही है कि नहीं हो रही है, ठीक है। चलिए देखते हैं। फ़ोन ऑन हो चुका है। देखिए फ़ोन ऑन हो गया है। अब हम देखते हैं पहले बैटरी परसेंट कितना है, सिक्सटी परसेंट है, ठीक है। देखिए डिस्चार्ज हो गई है बैटरी, फिफ्टी नाइन परसेंट हो गया है, लेकिन कुछ सेकंड वेट करके देखते हैं कि हमारा क्या फिफ्टी नाइन से कहीं सिक्सटी तो नहीं हो जा रहा है।
ये देखिए 58 यानी बैटरी डिस्चार्ज हो रही है, अब ऑटोमेटिक चार्जिंग नहीं हो रही है। अब हम इसको चार्जर से लगाकर चार्ज करके देखेंगे कि बैटरी चार्जर पे चार्ज हो रही है कि नहीं हो रही है। अभी हमारा 57 बैटरी परसेंटेज है। एम्पियर मीटर का रीडिंग ले लेते हैं। ये देखिए 1.2 एम्पियर के समथिंग हमारा ले रहा है, इसका मतलब बैटरी चार्ज होगी। कुछ सेकंड वेट कर लेते हैं 57 से 58 तक का। ठीक है, ये मेटल की सील देखिए हटी हुई है। इसको कभी भी हटाते वक्त ये ध्यान रखें कि जो ग्राउंड के नीचे है कुछ हमारी लेयर्स होती हैं, बहुत ही सेफुली इसको काम करना चाहिए। ठीक है, तो चलिए अब देखते हैं क्या हमारा कुछ परसेंटेज बढ़ा, अभी नहीं। ये देखिए हमारा अट्ठावन परसेंट बैटरी यानी 58 परसेंट बैटरी चार्ज हो गई है, ये देखिए। ठीक है, तो इस तरीके से आज हमने क्या देखा कि एक फॉल्ट रिपेयर करी है जिसमें कि ऑटोमेटिक चार्जिंग हो रही है। इस तरीके से हम पता करेंगे कि हमारे मोबाइल में ऑटोमेटिक चार्जिंग हो रही है। तो उसमें से एक प्रॉब्लम को आज हमने दूर किया है सक्सेसफुली।